ऑनलाइन कक्षा में स्वागत। आज हम Abhigyan Shakuntalm के द्वितीय अध्याय के बारहवें श्लोक का अध्ययन करेंगे। इस श्लोक में राजा दुष्यंत अभी शकुंतला के विषय में कहता है कि वह मुझ पर आकर्षित है। इसको देखिएगा, दर्भांकुरेण चरणः क्षता इत्य अकांडे तन्वी स्थिता कदि कतिचित् एव पदानि गत्वा आसीत् विवृतवदना च विमोचयन्ती शाखासु वल्कल वल्कलम असक्तमपि द्रुमाणाम। क्या कहता है देखिए कि उस शकुंतला की ऐसी स्थिति है कि उसके द्वारा क्या है, मैं ये समझता हूँ कि वह मेरे पर आसक्त है। राजा दुष्यंत कहता है कि वह कृशांगी शकुंतला क्या है, कुछ ही पग चलकर सहसा कुश के अंकुर से पैर जिसका घायल हो गया है, ऐसा कहकर वह रुक जाती है और वृक्षों की शाखा में न उलझे हुए अपने वल्कल वस्त्र को छुड़ाती हुई मुझे देखती है, देखने के लिए अपने मुख को घुमाती है। ऐसी शकुंतला क्या है, मेरी ओर मुख करके घुमाकर, मुख घुमा करके क्या खड़ी रही, अतः मैं समझता हूँ कि वह मुझ पर क्या है, आसक्त है। देखिएगा, तन्वी तन्वी कतिचित एवं पदानि गत्वा, तन्वी क्या है मतलब कृश अंगों वाली जो शकुंतला है, कतिचित पद, कतिचित एवं पदानि गत्वा, कतिचित मतलब कुछ पग कदम चलकर, अकांडे बिना समय में, असमय में, दर्भांकुरेण कुशों के अग्रभाग से घायल, जिसका घायल हो गया है, क्षत मतलब घायल, चरण दर्भांकुरेण चरण कुशों के अग्रभाग से जिसका चरण क्या है, घायल हो गया है, ऐसी वह क्या है, स्थिता मतलब रुक गई है। अथवा वह तन्वी शकुंतला कुछ ही पग चल करके बिना समय में ही, अकांडे मतलब असमय में, दर्भांकुरेण दर्भ के अंकुर के अग्रभाग से क्षत घायल हुई जो शकुंतला है वो क्या है, कुछ पग ही जाकर के क्या है, स्थिता रुक गई है। और आसीत विव्रत वदना चा विमोचयन्ती शाखासु वल्कलम असक्तम अपि द्रुमाणाम, और क्या है, द्रुमाणाम शाखासु वृक्षों की शाखाओं में असक्तम बिना लगे हुए अर्थात न उलझे हुए, वल्कलम विमोचयन्ती अपने जो वल्कल वस्त्र है उसको क्या है, छुड़ाती है। विव्रत वदना आसीत और अपने मुख को, विव्रत वदना मुझे देखने के लिए अपने मुख को क्या है, मोड़ करके घुमा करके जो क्या है कुछ देर तक स्थितः स्थित रहती है या खड़ी रहती है, ऐसी वह शकुंतला क्या है, मुझे लगता है कि वो मुझ पर आसक्त है।
अतः कृशांगी शकुंतला कुछ पग चलकर सहसा कुश के अंकुर से पैर घायल हो गया है, ऐसा कहकर के रुक गई है। वृक्षों की शाखाओं में ना उलझे हुए वलकल वस्त्र को छुड़ाती हुई मुझे देखने के लिए जिसने अपना मुख घुमाया है, ऐसी शकुंतला मेरी ओर मुख करके कुछ समय के लिए स्थित हो गई है। अब हम आगे बारहवां श्लोक देखेंगे। इस ये ये श्लोक है, देखिएगा। यत उत्तिष्ठः यत उत्तिष्ठति वर्णेभ्यो नृपाणां क्षयी तत्फलं तत् षड्भागं क्षयं ददति अरण्यका ही नः। विदूषक इसमें क्या है, राजा कहता है कि तपस्वियों के रक्षण कार्य में तो दूसरे ही प्रकार का भाग कर के रूप में प्राप्त होता है, जो रत्नों के ढेर से कहीं अभिनंदनीय है। विदूषक कहता है कि यदि आपको शकुंतला को मिलना है तो आप क्या है, वहाँ जा कर के दूसरा बहाना बना सकते हैं और आप क्या है, वहाँ पर रहने वाले तपस्वियों से किसी बहाने से पुनः आश्रम में जा सकते हैं और उनसे धान्य का छठा भाग हिस्सा मांग सकते हैं। तो राजा कहता है, मूर्ख इन तपस्वियों के रक्षण कार्य में तो दूसरे ही प्रकार का भाग कर रूप में प्राप्त होता है, जो रत्नों के ढेर से कहीं अधिक अभिनंदनीय है। इसी बात को समझाते हुए कहते हैं, यत उत्तिष्ठति वर्णेभ्यो नृपाणां क्षयी तत्फलम तत्षड्भागम अक्षयम ददति आरण्यका ही नः। क्या कहता है देखिए, वर्णेभ्य यानी कि जो चारों वर्ण हैं, चारों वर्णों से उत्तिष्ठति प्राप्त होता है। चारों वर्णों से राजाओं को ब्राह्मण आदि चारों वर्णों से उत्तिष्ठति जो धन प्राप्त होता है वह कैसा है? तत्फलम क्षयी, वह उसका फल कैसा है? नश्वर है। किंतु आरण्यका जो तपस्वी लोग हैं वो क्या है? नह मतलब हमको, अक्षयम निश्चित ही अनश्वर जो कभी भी नष्ट नहीं होता, ऐसा तपस्या का तप षड भागम ददति, तपस्या का छठा भाग देते हैं। पुनः देखिएगा, राजाओं को वर्णेभ्य यानी कि चारों राजाओं को वर्ण ब्राह्मण आदि चार वर्णों से यत उत्तिष्ठति जो धन प्राप्त होता है वह कैसा है? तत्फलम क्षयी, वह नश्वर है। किंतु ही किंतु आरण्य का जो तपस्वी लोग हैं वे न मतलब हमें अक्षयम निश्चित ही अनश्वर तपस्या का छठा भाग, तप षड भागम ददती, तपस्या का छठा भाग देते हैं। विदूषक के यह कहने पर कि आपको आश्रम में प्रवेश के लिए बहाना बनाने की क्या आवश्यकता है, आप तो जाकर यह कह दीजिए कि आप राज कर के रूप में निवार धान्यों का छठा भाग मुझे चाहिए, इसी प्रयोजन से मैं यहाँ आया हूँ। यह सुनकर राजा विदूषक से कहता है कि तुम तो एकदम मूर्ख हो। वास्तविकता तो यह है कि ब्राह्मण आदि चारों वर्णों से जो राजाओं को कर मिलता है उसका फल शीघ्र ही विनष्ट होने वाला है, परंतु ये वन में रहने वाले मुनिजन जो हमें अपना तपस्या का षष्ठांग देते हैं वह कभी भी नष्ट नहीं होने वाला धन है। अतः यह धन हमें सर्वथा अप्रत्यक्ष रूप से प्राप्त होता है। धन्यवाद।